Mumbai के गोरेगांव पूर्व के फिल्म सिटी संतोष नगर क्षेत्र में एक पति को अपनी पत्नी के चरित्र पर शक होने के चलते 29 वर्षीय पति अंसार अली उर्फ समीर ने अपनी 27 वर्षीय पत्नी रोजी खातून की हत्या करके अपने गांव उत्तर प्रदेश के प्रतापनगर जिला गोंडा भाग रहा था, जिसको डिंडोसी पुलिस ने चलती छपरा गोदान एक्सप्रेस ट्रेन के बाथरूम से गिरफ्तार किया।
इसमें जो आरोपी है उसका नाम है अंसार अली। इसने अपने पत्नी के साथ 25 मई को संतोष नगर एरिया में एक मकान लिया था भाड़े पे और तुरंत दूसरे ही दिन अपने पत्नी का गला दबा के उसको मार डाला और वहाँ से भाग गया था। तो उसको पकड़ना बहुत ही चैलेंजिंग था क्योंकि बाकी कुछ क्लू नहीं था। जो हमारी दिंडोशी की जो टीम है, एक डिटेक्शन टीम, एक तो बहुत सारे सीसीटीवी फुटेजेस चेक कर रही थी, मोबाइल लोकेशंस ले रही थी और एक ये था कि उसका जो गांव है यूपी में वहाँ भाग सकता है, तो वो एक कॉल डिटेल्स और सीसीटीवी फुटेज उसको एनालाइज करके एक इस तरह का अनुमान लगाया कि ये ट्रेन में गया होगा। तो लोकेशंस उस तरह से मिले। एक टीम जो है एक एपीआई कनेरकर और उनकी टीम जो है वो ट्रेन से एक पीछा कर रही थी और जो एक्यूज्ड है वो छापरा गोदाम एक्सप्रेस जो है वो एक्सप्रेस से जा रहा था और दूसरी जो टीम है चंद्रकांत घारगे और उनकी जो टीम है वो हवाई मार्ग से वो आगे जाके बनारस पहुंची और वहाँ से प्रयागराज आके रुकी थी। तो इस तरह से उसको एक तो क्या है कि बाय रोड भी चेस कर रहे थे और आगे जाके भी उसको यानी कि रोकने की कोशिश कर रहे थे। तो एक तो वहाँ के पुलिस की यानी कि मदद लेके प्रयागराज में उसको ट्रेस करने की कोशिश की, लेकिन ट्रेन में मिला नहीं। एट लास्ट यही जो पथक है इनको वो टॉयलेट में छुपा हुआ मिला और वहाँ पे उसको अरेस्ट करके लेके आए। अभी जो कारण सामने आ रहा है ये है कि वो अपने पत्नी पर संशय ले रहा था और शक कर रहा था और उस वजह से उसने गला दबा के मारा है।
सर, आरोपी क्या करता है, उसका बैकग्राउंड बताएंगे किस तरह से क्या
सांगा
आरोपी का बैकग्राउंड?
टैंकर ड्राइवर।
दुसरा काय नाही आता तिथं करता नहीं है। पहले का ये है कि ये टैंकर पे ड्राइवर था और दोनों अलग अलग रहते थे। वो पुणे में रहता था, उसकी पत्नी जो है वो आरे कॉलोनी एरिया में भी रहती थी और उनका यानी कि झगड़ा भी होता था।
वो पहले जो आरोपी जो है ये पूना में रहता था।
Mumbai के गोरेगांव पूर्व के संतोष नगर में एक विवाहित जोड़ी समीर और रोजी खातून ने 25 मई की रात एक रूम किराए पर लिया, जिसके बाद सवेरे रूम मालिक प्रमोद मौर्य को किराएदार रोजी खातून की बहन जूली खातून ने फोन करके बताया कि समीर का फोन आया था, उसने उसकी बहन रोजी का खून करके फरार हो गया है। जिसके बाद शिकायतकर्ता प्रमोद मौर्य ने डिंडोसी पुलिस को मामले की जानकारी दी।
जो प्राइमरी इंफॉर्मेशन यही है कि उसका यानी कि शक यही था कि कोई यानी कि उसके एब्सेंसी में यानी कि किसी के साथ जो है जाते थे, उनका ऐसा ये था, यही शक था।
सर, कहीं पत्नी उसकी काम करती थी या अफेयर जहाँ पे चल रहा था उसका, कहीं का जॉब करती थी वो?
नहीं, बाकी तो यानी एक घर काम या इस तरह का काम है, बाकी तो कुछ रेगुलर नौकरी वगैरह नहीं है उनकी।
Mumbai पुलिस ने मामले की गंभीरता को समझते हुए तुरंत कई टीम बनाई और आरोपी के मूल गांव भागने की फिराक में उसने Mumbai से छपरा गोदान एक्सप्रेस पकड़ ली थी, जिसके बाद पुलिस ने कई घंटों की कड़ी मेहनत से आरोपी को चलती ट्रेन के स्लीपर कोच के बाथरूम से गिरफ्तार किया। इस दौरान Mumbai पुलिस और रेलवे पुलिस ने इगतपुरी, नासिक रोड और भुसावल के स्टेशनों पर ट्रेन की तलाशी ली थी, मगर उसकी पहचान नहीं होने के कारण वह बच गया था और आखिरकार डिंडोसी पुलिस की सूझबूझ ने आरोपी यूपी के प्रयागराज रेलवे स्टेशन पर चलती ट्रेन के बाथरूम से गिरफ्तार हुआ और उसने अपना जुर्म कबूल किया। पुलिस के अनुसार वह अपनी पत्नी के चरित्र पर शक करता था, इसलिए उसने उसकी गला दबाकर हत्या कर दी और यूपी भाग रहा था कि पकड़ लिया गया।
आप देख रहे हैं सक्षम न्यूज़ इंडिया, सबसे पहले सबसे तेज।